जनरल नॉलेज की इंपॉर्टेंट वीडियोस पाने के लिए सब्सक्राइब करें जनरल नॉलेज जंक्शन चैनल और साथ ही नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर दें। धन्यवाद।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राहुल और मैं आप लोगों का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल जनरल नॉलेज जंक्शन पे। दोस्तों, आज के इस सेशन में हम लोग अभी हाल ही में संपन्न हुए विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं से सिलेक्टेड कुछ दस क्वेश्चनों की चर्चा करेंगे तथा उनके उत्तर जानेंगे। इन प्रश्नों से आपको अभी होने वाली परीक्षाओं में मदद पहुंचेगी। तो इस वीडियो का पूरा लाभ उठाने के लिए कृपया इस वीडियो के अंत तक बने रहें और इसका लाभ उठाएं। तो दोस्तों, बिना देर किए हुए हम लोग आज के इस सेशन की शुरुआत करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, यूपीएससी की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? A Kamini Roy, B Rose Millian Matthew, C Tara Cherian, D Surekha Shankar Yadav. दोस्तों, आप लोगों के पास सोचने के लिए कुछ समय है। अगर आपको आंसर पता हो तो कमेंट बॉक्स में अपने आंसर बता सकते हैं। चलिए दोस्तों, मैं इसका सही आंसर आप लोगों को बता देता हूं। इसका सही आंसर है बी रोज मिलियन मैथ्यू। दोस्तों, यूपीएससी के बारे में मैं कुछ अन्य फैक्ट्स भी आपको बता देता हूं। यूपीएससी की स्थापना एक अक्टूबर 1926 को हुई थी। एक अक्टूबर 1926, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट है। इनके वर्तमान चेयरमैन अभी अरविंद सक्सेना है, अरविंद सक्सेना। चलिए दोस्तों, हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर टू, भारत की प्रथम महिला लेफ्टिनेंट जनरल कौन थी? A Puneet Arora, B Prema Mathur, C Chokila Iyer, D E B Joshi. अगर आपको आंसर पता हो तो कमेंट बॉक्स में अपने आंसर बताएं। दोस्तों, इसका सही आंसर बता देता हूं। इसका सही आंसर है ए पुनीत अरोड़ा। दोस्तों, इससे संबंधित मैं आपको कुछ अन्य फैक्ट्स भी बता देता हूं। ये जो लेफ्टिनेंट जनरल का पोस्ट होता है वो इंडियन आर्मी का सेकेंड हाईएस्ट पोस्ट है। This is the second highest rank in Indian arm forces. पहला रैंक होता है जनरल का, उसके बाद लेफ्टिनेंट जनरल, उसके बाद मेजर जनरल और इसी तरह के अन्य पोस्ट उसमें इनमें होती है। चलिए हम लोग अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री, निम्न में भारत रत्न पाने वाले पहले संगीतकार कौन हैं? A Lata Mangeshkar, B M S Subbulakshmi, C Pandit Ravishankar, D Pandit Bhimsen Joshi. अगर आंसर पता हो तो कमेंट बॉक्स में अपने आंसर बताएं। कुछ देर आप लोग इसका आंसर सोच भी सकते हैं, मैं आंसर दूंगा।
चलिए दोस्तों, इसका सही आंसर बता देता हूँ। इसका सही आंसर है बी एम एस सुब्बलक्ष्मी। ये पहली ऐसी कलाकार हैं, संगीत कलाकार, जिनको कि भारत रत्न पुरस्कार मिला। भारत रत्न पुरस्कार की स्थापना उन्नीस सौ चौवन में की गई थी। ये आप लोगों को पता होगा, अगर नहीं पता हो तो इसको नोट कर लें। भारत रत्न भारत का सबसे हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड भी है। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर फोर, ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करने वाली पहली महिला कौन थी? A Mahadevi Verma, B Amrita Pritam, C Mahasweta Devi, D Ashapurna Devi. दोस्तों आप लोग अगर आंसर पता हो आप लोगों को तो आप लोग अपने आंसर कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। कुछ देर आप लोग समय भी ले सकते हैं। चलिए दोस्तों, इसका आंसर बता देता हूँ। इसका सही आंसर है डी आशापूर्णा देवी। ज्ञानपीठ पुरस्कार भारत का सर्वश्रेष्ठ साहित्यिक पुरस्कार है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में की गई थी। इस पुरस्कार में पुरस्कार स्वरूप ग्यारह लाख रुपए दिए जाते हैं। ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं जिनको कि आप लोग को जानना बहुत ज़रूरी है, आपके एग्जाम्स में इनसे फ़ायदे होंगे। चलिए दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव, तानसेन सम्मान किस राज्य सरकार ने शुरू किया? A Uttar Pradesh, B Madhya Pradesh, C Gujarat, D Maharashtra. दोस्तों आप लोग अपना आंसर कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। चलिए दोस्तों, इसका उत्तर बता देता हूँ। इसका उत्तर है बी मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश सरकार ने उन्नीस सौ अस्सी में इस पुरस्कार की स्थापना की। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स, नोबेल पुरस्कार किस विषय में नहीं दिया जाता है? ए भौतिकी, बी गणित, सी रसायन, डी चिकित्सा विज्ञान। दोस्तों आप लोगों के लिए एक बहुत ही आसान सवाल होगा। अगर आंसर पता हो तो जल्दी जल्दी कमेंट बॉक्स में अपने आंसर बताएं। चलिए दोस्तों, इसका आंसर बता देता हूँ। इसका सही आंसर है बी गणित। दोस्तों आप लोगों को पता होगा कि नोबेल पुरस्कार की स्थापना सन अठारह सौ पंचानवे ईस्वी में की गई थी, लेकिन इसे पहली बार उन्नीस सौ एक ईस्वी में दिया गया। ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, इसे आप लोग नोट कर लें। Next question, question number seven, Bharat में रेडियो प्रसारण का प्रारंभ किस वर्ष हुआ? ए उन्नीस सौ तेईस, बी उन्नीस सौ तीस, सी उन्नीस सौ छत्तीस, डी उन्नीस सौ सत्तावन। अगर आप लोगों को आंसर पता हो तो कमेंट बॉक्स में अपने आंसर बताएं। इसका सही आंसर है ए उन्नीस सौ तेईस। ब्रिटिश लोगों के समय में भारत में उन्नीस सौ तेईस में रेडियो का प्रसारण सबसे पहले प्रारंभ हुआ। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं।
क्वेश्चन नंबर एट, भारत के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? A Ranganath Mishra, B Altamas Kabir, C K G Balakrishnan, D Hiralal J Kania. यह क्वेश्चन विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में कई बार पूछा जा चुका है। अगर आंसर पता हो तो कमेंट बॉक्स में अपने आंसर बताएं। दोस्तों इसका सही आंसर है डी हीरालाल जे कनिया। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर नाइन, राष्ट्रीय महिला आयोग की प्रथम अध्यक्ष कौन थी? A Shrimati Jayanti Patnaik, B doctor V Mohini Giri, C doctor Girija Vyas, D Rekha Sharma. दोस्तों आप लोग अपने आंसर कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। चलिए इसका सही आंसर बता देता हूँ। इसका सही आंसर है ए श्रीमती जयंती पटनायक। दोस्तों इस क्वेश्चन से संबंधित कुछ अन्य फैक्ट्स भी जानना जरूरी है क्योंकि वे अन्य एग्जाम से पूछे जा सकते हैं। राष्ट्रीय महिला आयोग की स्थापना जनवरी उन्नीस सौ बानवे में की गई थी, जनवरी 1992। और राष्ट्रीय महिला आयोग की वर्तमान अध्यक्ष रेखा शर्मा है। Next question, question number ten, Bharat के प्रथम मुख्य चुनाव आयुक्त कौन थे? A R K Trivedi, B T N Seshan, C Sukumar Sen, D Sunil Arora. दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है सी सुकुमार सेन। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे अपने तरफ से एक लाइक कर दें तथा अपने अन्य दोस्तों के साथ शेयर कर दें। अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इसी तरह की नॉलेजेबल वीडियोस आप लोगों को रेगुलरली मिलते रहे। धन्यवाद दोस्तों, बाय बाय।